अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते दोस्तों। चलिए आज हम बनाएंगे sabudane ki kheer. बनाना बहुत आसान है, तो वीडियो को स्किप मत करिएगा। चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक करिएगा। भगोने में डेढ़ लीटर दूध डाल दी हूँ। दूध में उबाल आने के लिए सौ ग्राम साबूदाना है, इसे मैं भिगा कर रख दी थी। ये देखिए साबूदाना अच्छे से फूल गया है। तो ये साबूदाना एकदम परफेक्ट फूला है। और यहाँ पर देखिए डेढ़ लीटर दूध में उबाल आ गया है। तो उबलते हुए दूध में हम डालेंगे भिगे हुए साबूदाना। ये सच में बनाना बहुत आसान है और sabudane ki kheer तो हर कोई खाना पसंद करता है। तो मेरे तरीके से इस तरह ज़रूर एक बार ट्राई करिएगा, सच में बहुत टेस्टी बनता है। भिगे हुए साबूदाना दूध में डाल दी हूँ। अब इसे हम पकाएंगे। तो इसे हल्का सिर्फ गाढ़ा होने तक के हमें इसे पकाना है। तो यहाँ पर देखिए ये हल्का सा गाढ़ा हो गया है, एक मिनट के करीब हो गया है साबूदाना डालते हुए। तो अब हम इस टाइम पे डालेंगे मीठे के हिसाब से शक्कर। शक्कर डाल के इसे हम और पकाएंगे ताकि शक्कर भी अच्छे से गल जाए, खीर भी गाढ़ी हो जाए। तो ये देखिए ये दो मिनट के करीब हो गया है, खीर इस तरह गाढ़ा हो गया है। और ये वीडियो दोस्तों है ग्यारहवीं के दिन का, तो मैं ग्यारहवीं के दिन वीडियो नहीं डाल पाई थी, थोड़ा सा लेट हो गया। कुटी हुई इलायची पाउडर डाल देते हैं, एक बड़ा चम्मच मिल्क पाउडर डाल देते हैं। मिल्क पाउडर से बहुत अच्छा खीर में टेस्ट रहता है और मावा का टेस्ट देता है। एक छोटा चम्मच बादाम पाउडर डाल देते हैं। इसमें केसर मिक्स रहता है तो आपको अलग से केसर डालने की ज़रूरत नहीं। चलिए आपको मैं पैकेट दिखा देती हूँ। ये देखिए ये बादाम पाउडर है, तो एक छोटा चम्मच है, इसे डाल के मिक्स करेंगे। ये देखिए अच्छे से मिक्स हो गया है। लास्ट में हम डालेंगे ढेर सारा बारीक कटा हुआ बादाम। आप इसमें और भी फ्रूट डाल सकते हैं, मैंने यहाँ पर बादाम डाली हूँ। गैस को बंद कर देते हैं। अब ये देखिए परफेक्ट खीर बनकर हो गया है तैयार। ठंडा होने के बाद में कलर भी अच्छा आएगा और ये गाढ़ा भी हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं निकाल ली हूँ। प्लीज़ वीडियो को लाइक करें।